हेलो दोस्तों, मैं पूजा आपका स्वागत करती हूँ। तो आज की रेसिपी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, bharwa parwal ki recipe. तो bharwa parwal तो आपने कई बार बनाए होंगे फ्रेंड्स, कई तरीके से बनाए होंगे, लेकिन आज मैं आपके साथ बिल्कुल एक नई रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये bharwa parwal खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। इसकी स्टफिंग बहुत ही अलग और बहुत ही टेस्टी होता है। आप इसे 10 से 15 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो मैंने यहाँ 250 ग्राम परवल लिया है। ये परवल बड़े साइज़ का है फ्रेंड्स। तो इसे हम पहले इस ऊपर के छिलके हम उतार लेंगे फ्रेंड्स किसी छुरी की सहायता से, और साइड वाले पॉइंट को भी हम इस तरीके से काट लेंगे और बीच में हम एक कट लगाएंगे फ्रेंड्स। तो हमें एक साइड कट लगाना है फ्रेंड्स। तो परवल के सारे बीज को हमें निकाल देना है फ्रेंड्स, इसे बिल्कुल खाली कर देना है ताकि हम जब स्टफिंग भरे तो आसानी से स्टफिंग हमारा भर जाए। तो इस तरीके से आप चम्मच की सहायता से निकालें, अगर आप छुरी से निकालेंगे तो कट जाएगा, तो इसलिए आप चम्मच से निकाल के इस तरीके से बिल्कुल खाली कर लें फ्रेंड्स। तो दूसरा परवल भी हम इसी तरीके से खाली कर लेंगे, अंदर के बीज को सारे निकाल देंगे हम। और ये बहुत ही आसानी है फ्रेंड्स चम्मच से करना। तो देखिए मैंने सारा परवल को खाली कर लिया है, उसके बीज को मैंने निकाल दिया है और उसे हम साइड में रख दिए हैं फ्रेंड्स। तो अब हम चलते हैं स्टफिंग तैयार करने। तो स्टफिंग तैयार करने के लिए मैंने यहाँ 2 चम्मच सरसों का तेल डाला है फ्रेंड्स। आपके घर में जो इस्तेमाल होता हो वही तेल डालें। तो आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे जीरा और एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ लेंगे और हरी मिर्च। इसे हम 3 मिनट के लिए भून लेंगे, तब तक जब तक प्याज थोड़ा लाल ना हो जाए। तो नमक हम स्वाद के अनुसार डाल देंगे और 1 चम्मच हम डालेंगे फ्रेंड्स लहसुन का पेस्ट, 1 चम्मच अदरक का पेस्ट, इसे भी हम डाल देंगे और 1 मिनट के लिए भून लेंगे ताकि लहसुन अदरक का कच्चापन निकल जाए। तो अब इसमें हम डाल देंगे फ्रेंड्स जो परवल के अंदर से जो हमने सारे बीज को निकाला था वो हम डाल देंगे फ्रेंड्स। जो हार्ड बीज होगा आप उसे बिल्कुल ना डालें, जो सॉफ्ट वाली जो चीज़ें होंगी फ्रेंड्स आप वो डालें, इससे आपकी स्टफिंग बहुत ही टेस्टी बनेगी फ्रेंड्स। तो 2 मिनट हो चुका है फ्रेंड्स और प्याज भी हमारा भुन गया है। अब इसमें हम मसाला ऐड कर देंगे। तो आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच किचन किंग मसाला डालेंगे हम, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे और मसालों को भी हम 2 मिनट के लिए भून लेंगे फ्रेंड्स, ताकि मसाला हमारा लाल हो जाए और उसका कच्चापन दूर हो जाए। तो इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है फ्रेंड्स। तो मसाले को हम इसी तरीके से भून लेंगे। तो देखिए मसाला भी हमारा भुन गया है। अब इसमें हम डाल देंगे फ्रेंड्स एक मीडियम साइज़ का आलू मैश किया हुआ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आपको पसंद है तो डालिएगा, वरना स्किप कर सकते हैं।
आप मसाले के से भी bharwa parwal बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए बस एक मिनट हो चुका है और ये स्टफिंग हमारा बनकर तैयार है और इसे हम होने देते हैं ठंडा। तो देखिए फ्रेंड्स, स्टफिंग हमारा ठंडा हो गया है। अब हम इस तरीके से चम्मच से हम स्टफिंग को परवल के अंदर भरेंगे, बिल्कुल दबाते हुए फ्रेंड्स, ताकि स्टफिंग अंदर तक अच्छे से भर जाए। देखिए बिल्कुल इस तरीके से आप परवल में स्टफिंग को भरिएगा। तो सारे परवल हम इसी तरीके से भर लेंगे फ्रेंड्स। स्टफिंग को दबाते हुए भरिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारा परवल को भर लिया है। अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने फ्रेंड्स। तो इसे हम डीप फ्राई नहीं करेंगे, इसे हम शैलो फ्राई करेंगे फ्रेंड्स। देखिए बाकी बचे मसाले को हम साइड में रख देते हैं। तो अब इसमें हम डालते हैं दो चम्मच सरसों का तेल। तो तेल ज़्यादा बिल्कुल ना लें फ्रेंड्स, नहीं तो तेल गंदे हो जाते हैं, फिर बाद में इसका इस्तेमाल नहीं हो पाता है। तो इस तरीके से हम परवल को डाल देंगे फ्रेंड्स। तेल जब गर्म हो जाएगा तो अब बस इसे हम ढक देंगे। बीच बीच में आप इसे चेक करते रहिएगा और इसे बिल्कुल अच्छे से टर्न करिएगा फ्रेंड्स। मस जब जिधर से कटिंग किया हुआ है फ्रेंड्स, जिधर से हमने स्टफिंग को भरा है उस साइड आप तेल के तरफ मत कीजिएगा, नहीं तो तेल में सारा मसाला फैल जाएगा। तो बिल्कुल सावधानी से इसे साइड साइड से इसे हम लाल करके इसे सेक लेंगे फ्रेंड्स। देखिए बिल्कुल इस तरीके से जैसे आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। अगर आपके पास चिमटा है तो आप इस तरीके से सेक लें। और ऐसा बिल्कुल नहीं है फ्रेंड्स कि ये कच्चा रह जाएगा, ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से पकेगा फ्रेंड्स। अब गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखिएगा। तो ये लीजिए परवल भरवा हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं। बहुत ही अच्छा कलर आया है फ्रेंड्स और इसे पकने में दो से तीन मिनट ही लगे हैं। और बाकी बचे हुए परवल को भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो अब चलते हैं फ्रेंड्स गर्मा गर्म bharwa parwal को सर्व करने। और ये लीजिए गर्मा गर्म हमारा bharwa parwal बनकर तैयार है फ्रेंड्स। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस रेसिपी है ये। और इसमें स्टफिंग जो हमने बनाया है फ्रेंड्स बहुत ही अलग। आप चाहे तो सिर्फ मसाले से भी bharwa parwal बना सकते हैं, लेकिन मैंने उसमें आलू डाला है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा bharwa parwal का फ्रेंड्स। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड्स एक उठाकर, ये बहुत ही सॉफ्ट तरीके से पक गए हैं। देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है फ्रेंड्स कि ये कच्चा है। तो मैं आपको एक तोड़ कर भी दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। देखिए ये बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, बहुत ही यम्मी रेसिपी है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटी को प्रेस करके ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लें, ताकि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.